हम लोग HumanReproduction पढ़ रहे थे, इसके अंदर हमने मेल reproductive system को पूरा डिटेल में स्टडी कर लिया था। आज हम स्टार्ट करेंगे female reproductive system. बिल्कुल जैसे हमने मेल reproductive system को एकदम बेसिक से पढ़ा, उसी तरह से हम लोग female reproductive system को भी बिल्कुल ही बेसिक से पढ़ेंगे, ठीक है। तो आज हम पढ़ेंगे female reproductive system. Female reproductive system. जैसे बच्चा हमने मेल reproductive system को प्राइमरी सेक्स ऑर्गन और सेकेंडरी सेक्स ऑर्गन में डिवाइड किया था, उसी तरह हम female reproductive system को भी प्राइमरी और सेकेंडरी सेक्स ऑर्गन में डिवाइड करेंगे, ठीक है। तो female reproductive system के अंदर पहला चीज प्राइमरी सेक्स ऑर्गन, या इसी को हम बोल सकते हैं primary reproductive organ, primary reproductive organ. और हमें पता है कि फीमेल के केस में जो प्राइमरी सेक्स ऑर्गन होता है, तो बच्चा फीमेल के केस में जो प्राइमरी सेक्स ऑर्गन या प्राइमरी रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होता है वो होता है Ovary. अब इस Ovary का काम क्या होता है? इस Ovary का मेनली दो काम होता है। पहला formation of female gamete, जिसे हम एग या ओवम बोलते हैं, एग या ओवम बोलते हैं। तो एक तो ये काम होता है Ovary का। दूसरा काम क्या होता है बच्चा? Formation of female sex hormone. Female sex hormone का मतलब एस्ट्रोजन हो गया, प्रोजेस्टेरॉन हो गया, ठीक है। तो female reproductive system में प्राइमरी सेक्स ऑर्गन या प्राइमरी रिप्रोडक्टिव ऑर्गन Ovary होता है। Ovary का दो काम होता है, पहला फॉर्मेशन ऑफ फीमेल गैमेट, जिसे हम एग या ओवम कहते हैं। दूसरा जो काम होता है बच्चा वो ये होता है कि formation of female sex hormone, यानी एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरॉन। सेम इसी तरह जब हमने मेल reproductive system पढ़ा था तो वहां पे हमने देखा था कि मेल के केस में जो प्राइमरी सेक्स ऑर्गन होता है वो टेस्टिस होता है। उस टेस्टिस का भी सेम दो काम था, एक तो पहला फॉर्मेशन ऑफ मेल गैमेट यानी स्पर्म, दूसरा formation of male sex hormone यानी एंड्रोजन। एंड्रोजन के अंदर भी हमने देखा था टेस्टोस्टेरोन देखा था, डाईहाइड्रोटेस्टोस्टेरोन देखा था। तो हमें कंपेयर करते हुए पढ़ना है, ठीक। उसी तरह बच्चा फीमेल के केस में जो सेकेंडरी सेक्स ऑर्गन होगा, या इसी को हम सेकेंडरी रिप्रोडक्टिव ऑर्गन भी बोल सकते हैं, सेकेंडरी रिप्रोडक्टिव ऑर्गन, इसके अंदर बच्चा चार चीजें आती हैं।
पहला, अगर एक्सटर्नल जेनाइटेलिया की बात की जाए, एक्सटर्नल जेनाइटेलिया, ठीक। दूसरा आता है बच्चा एसेसरी डक्ट, और तीसरा जो होता है बच्चा फीमेल रिप्रोडक्टिव ग्लैंड यानी रिप्रोडक्टिव ग्लैंड, ठीक है। अब बच्चा इस एक्सटर्नल जेनाइटेलिया के अंदर मेल में हमने एक्सटर्नल जेनाइटेलिया देखा था कि पेनिस होता है और स्क्रोटम होता है। फीमेल के केस में जो एक्सटर्नल जेनाइटेलिया होता है वो चार होते हैं। कौन कौन से? पहला मॉन्स प्यूबिस, दूसरा बच्चा क्लिटोरिस, तीसरा बच्चा वेस्टिब्यूल और लास्ट लेबिया। लेबिया में भी दो होता है, लेबिया माइनोरा होता है, मेजोरा होता है। जब चीज़ों को हम बिल्कुल डिटेल में स्टडी करेंगे तो उस टाइम पे देख लेंगे, ठीक है। उसके बाद साथ बच्चा जो एसेसरी डक्ट होता है फीमेल में वो पहला फेलोपियन ट्यूब होता है, फेलोपियन ट्यूब, दूसरा बच्चा यूरेथ्रा, तीसरा सर्विक्स, लास्ट वन वेजाइना। तो ये तीनों एसेसरी डक्ट होते हैं फीमेल के अंदर। अच्छा, फीमेल के अंदर जो रिप्रोडक्टिव ग्लैंड होते हैं बच्चा, उन ग्लैंड का नाम होता है पहला मेमोरी ग्लैंड, दूसरा बच्चा होता है बर्थोलिन ग्लैंड, और लास्ट वाला बच्चा होता है स्किन ग्लैंड, या बच्चा इसी को बोला जाता है gland of skin, gland of skin. तो बच्चा अगर सेकेंडरी सेक्स ऑर्गन की बात हो किसके अंदर, फीमेल के अंदर, तो इसमें एक्सटर्नल जेनाइटेलिया आएगा, एसेसरी डक्ट आएगा और रिप्रोडक्टिव ग्लैंड्स आएंगे, ठीक है। एक्सटर्नल जेनाइटेलिया के अंदर mons pubis, clitoris, vestibule, labiae. Accessory duct के अंदर फेलोपियन ट्यूब हो गया, यूरेथ्रा हो गया, सर्विक्स हो गया, वेजाइना हो गया। रिप्रोडक्टिव ग्लैंड के अंदर मैमरी ग्लैंड, बर्थोलिन ग्लैंड और स्किन ग्लैंड, या स्किन ग्लैंड को ही ग्लैंड ऑफ स्किन बोला जाता है। इसे हम ट्रिक्स याद कर सकते हैं। हम जानते हैं कि MBBS होता है, ठीक है। एक B इसका कट कर दीजिए, M से मेमोरी ग्लैंड, B से बर्थोलिन ग्लैंड और S से स्किन ग्लैंड या ग्लैंड ऑफ स्किन भी इसी को बोला जाता है, ठीक है। अब बच्चा हम क्या करेंगे, हम सबसे पहले प्राइमरी सेक्स ऑर्गन यानी Ovary को डिटेल में स्टडी करेंगे, फिर हम सेकेंडरी सेक्स ऑर्गन स्टार्ट करेंगे। एक एक चीजों को हम डिटेल में स्टडी करते जाएंगे, जैसे हमने मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम को स्टडी किया था। अब हम बच्चा प्राइमरी सेक्स ऑर्गन को स्टार्ट करेंगे। प्राइमरी सेक्स ऑर्गन या प्राइमरी रिप्रोडक्टिव ऑर्गन। अच्छा, वो ऑर्गन क्या है भाई फीमेल के केस में? वो ऑर्गन है Ovary, ठीक है।
सबसे पहले बात करेंगे बच्चा लोकेशन, Ovary का लोकेशन कहाँ होता है। तो आप सबको भी पता है कि जो Ovary होता है वो एब्डोमिनल कैविटी के अंदर होता है। आप एब्डोमिनल कैविटी बोलो या पेल्विक कैविटी बोलो, बात एक ही है, ठीक है। तो हम लिख सकते हैं Ovary का location present inside abdominal cavity, या एब्डोमिनल कैविटी को ही बच्चा बोला जाता है पेल्विक कैविटी, ठीक है। तो ये लोकेशन हो गया Ovary का कि Ovary प्रेजेंट होता है एब्डोमिनल कैविटी के अंदर। उसके बाद में बच्चा अगला पॉइंट, जो Ovary होता है Ovary एक्चुअली यूटेरस से भी अटैच होता है, और दूसरी बात Ovary जो कि बॉडी वॉल से भी अटैच होता है। तो जो Ovary होता है वो यूटेरस से अटैच होता है किसके थ्रू, तो ओवेरियन लिगामेंट के थ्रू। तो वही हम पॉइंट लिखेंगे, फिर हम स्ट्रक्चर में भी बना के देखेंगे कि Ovary are attached with, किससे अटैच होता है भाई, यूटेरस से, किसके through, by ovarian ligament, ovarian ligament, ठीक है। इस चीज को बच्चा हम स्ट्रक्चर बना के देखते हैं। जैसे सपोज कीजिए ये बच्चा यूटेरस है, ये रहा फेलोपियन ट्यूब, फेलोपियन ट्यूब का इन्फंडिबुलम वाला पार्ट, और यहाँ पे बच्चा Ovary होता है, ठीक है। तो ये वाला स्ट्रक्चर यूटेरस था, ये वाला स्ट्रक्चर फेलोपियन ट्यूब था, और ये वाला स्ट्रक्चर था Ovary, इसी में लिख देता हूँ Ovary, ठीक है। तो बच्चा होता क्या है कि ये जो Ovary होता है ये Ovary अटैच होता है इस यूटेरस से, लिखा है ovary are attach with uterus, ये Ovary अटैच होता है इस यूटेरस से, किसके थ्रू, तो इसे बोला जाता है ओवेरियन लिगामेंट, ओवेरियन लिगामेंट, ठीक है। तो वही पॉइंट लिखा हुआ है बच्चा कि ovary are attach with uterus, किसके थ्रू, तो ओवेरियन लिगामेंट। ये रहा Ovary, ये रहा यूटेरस, ये Ovary इस यूटेरस से अटैच है किसके थ्रू, ओवेरियन लिगामेंट के थ्रू। दूसरा बात बच्चा होता है कि ये जो Ovary होता है, इस Ovary के पीछे जो बॉडी वॉल होगा उस बॉडी वॉल से भी ये Ovary अटैच होगा सपोर्ट के लिए। तो इसके पीछे Ovary के पीछे जो बॉडी वॉल प्रेजेंट होगा इस बॉडी वॉल से भी ये Ovary अटैच होगा। तो किसके थ्रू अटैच होगा, मीजोवेरियम के थ्रू, मीजोवेरियम के थ्रू, ठीक है। यानी सबसे पहले बॉडी वॉल होगा, फिर बीच में मीजोवेरियम होगा, तब आगे की तरफ Ovary होगा, ठीक है। तो अगला पॉइंट हम लिखेंगे, क्या लिखेंगे, ovary are attached with body wall by mesovarium, ठीक है, तो दो चीज हमें पता होना चाहिए कि जो Ovary होता है, Ovary एक तो यूटेरस से अटैच होता है, किसके थ्रू, ओवेरियन लिगामेंट के थ्रू। दूसरी बात, Ovary जो कि अटैच होता है बॉडी वॉल से भी, किसके थ्रू, तो मीजोवेरियम के थ्रू। ठीक है, उसके बाद बच्चा Ovary का जो साइज होता है, अगर इसके साइज की बात किया जाए तो ये 4 × 3 × 2 सेंटीमीटर होता है। अब इसमें जो 4 होता है बच्चा, ये तो लेंथ होता है, 3 विड्थ होता है, और ये जो 2 होता है ये थिकनेस को बताता है। तो ये Ovary का साइज होता है। ठीक है, 4 × 3 × 2 सेंटीमीटर होता है। ठीक है, लेंथ हो गया, विड्थ हो गया, थिकनेस हो गया। उसके बाद में बच्चा अगर Ovary के शेप की बात किया जाए तो Ovary का जो शेप होता है वो आलमंड शेप होता है। जब हमने टेस्टिस पढ़ा था तो टेस्टिस में हमने देखा था कि टेस्टिस का जो शेप होता है वो शेप कौन सा होता है, ओवल शेप होता है। ठीक है, उसके बाद बच्चा इस Ovary का जो मेन फंक्शन होता है, यानी फंक्शन ऑफ Ovary, पहला बच्चा जो इसका फंक्शन होता है कि ये इसी Ovary के अंदर जो फीमेल गैमेट्स होते हैं यानी एग या ओवम, उसका फॉर्मेशन होता है। तो क्या होता है, formation of female gamete. Female gamete का नाम क्या होता है, एग या ओवम। यानी ऊजेनेसिस कहाँ होता होगा, Ovary के अंदर होता होगा। ठीक, उसके बाद बच्चा इस Ovary का जो दूसरा मेन काम होता है वो होता है formation of female sex hormone. जो फीमेल सेक्स हार्मोन होता है वो भी बच्चा Ovary के अंदर ही बनता है। उसका एग्जाम्पल है एस्ट्रोजन, दूसरा एग्जाम्पल है बच्चा प्रोजेस्टेरॉन। ठीक है, तो Ovary के बारे में हमें क्या क्या पता होना चाहिए। पहला बात, Ovary प्रेजेंट कहाँ होता है, तो ये एब्डोमिनल कैविटी या पेल्विक कैविटी के अंदर प्रेजेंट होता है। ठीक है, दूसरी बात बच्चा, जो Ovary होता है वो दो चीजों से अटैच होता है, किससे, पहला बॉडी वॉल के थ्रू अटैच होता है, किसके थ्रू, मेसोवेरियम के थ्रू। दूसरा जो Ovary होता है वो यूटेरस के साथ अटैच होता है, किसके थ्रू, ओवेरियन लिगामेंट के थ्रू। Ovary का जो साइज होता है वो 4 × 3 × 2 सेंटीमीटर होता है, आलमंड शेप होता है Ovary. ठीक है, उसके बाद Ovary का जो दो मेन काम होता है, एक तो पहला फॉर्मेशन ऑफ फीमेल गैमेट यानी एग या ओवम, और दूसरा जो मेन काम होता है फीमेल सेक्स हार्मोन यानी एस्ट्रोजन प्रोजेस्टेरोन, ये भी Ovary से ही सिक्रीट होते हैं। उसके बाद बच्चा अब हम आगे देखेंगे स्ट्रक्चर ऑफ Ovary. हम देखने जा रहे हैं अब स्ट्रक्चर ऑफ Ovary. ठीक, तो बच्चा ये Ovary हुआ, इस वाले पार्ट को हम बोल सकते हैं कि ये कहलाएगा ओवेरियन लिगामेंट।
अच्छा, अगर ओवेरियन लिगामेंट इधर है तो ये लेफ्ट टेस्टिस होगा या राइट टेस्टिस होगा? ये लेफ्ट टेस्टिस होगा। कैसे लेफ्ट टेस्टिस होगा बच्चा? हमें पता है ये यूटेरस होता है, ठीक। इस यूटेरस से क्या जुड़ा होता है? फेलोपियन ट्यूब जुड़ा होता है, ठीक। सेम उसी तरह बच्चा है इधर भी फेलोपियन ट्यूब जुड़ा होगा। ये यूटेरस का फंडस वाला पार्ट होता है, ठीक है। अच्छा, एक Ovary इधर होगा और एक Ovary इधर होगा, ठीक। ये Ovary ओवेरियन लिगामेंट के थ्रू इस साइड से Ovary के थ्रू जुड़ा होगा और ओवेरियन लिगामेंट के थ्रू इधर वाला भी तो Ovary इस यूटेरस के साथ जुड़ा होगा। एक मिनट, ठीक है। तो ये हमने बनाया ओवेरियन लिगामेंट, ठीक है। तो ये Ovary है, ओवेरियन लिगामेंट इधर है, तो ये कौन सा Ovary हुआ? ये लेफ्ट Ovary तो हुआ और ये वाला राइट Ovary हुआ, ठीक है। हम ओवेरियन लिगामेंट को देख के या ओवेरियन लिगामेंट के पोजीशन को देख के हम बता सकते हैं कि लेफ्ट Ovary है या राइट Ovary है, ठीक है। तो ये Ovary हो गया, ठीक है। अच्छा बच्चा, अब इस Ovary में क्या होता है कि जैसे हमने जब सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल पढ़ा था तो हमने देखा था कि उसमें जो मेल गैमेट का फॉर्मेशन होता है वो मेल जर्म सेल या प्रीमोडियल जर्म सेल बनाता था। इसी तरह बच्चा अगर ये Ovary है तो इसके अंदर फीमेल गैमेट यानी एक का फॉर्मेशन होगा और वो कौन फॉर्मेशन करेगा? इसके अंदर जो जर्मिनल एपिथेलियम होगा यानी फीमेल जर्म सेल जो होगा, ठीक है। यहाँ पे बच्चा जो फीमेल जर्म सेल होता है उसे बोलते हैं ऊगोनिया, ठीक है। एक्चुअली होता क्या है कि ये जो फीमेल जर्म सेल होता है वो इस Ovary के आउटर सरफेस पे होता है, यानी इधर कहीं पे ये रहा जर्मिनल एपिथेलियम या फीमेल जर्म सेल हम बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये जो हमने बताया ये क्या बनाया? जर्मिनल एपिथेलियम, ठीक है, या इसी को हम बोल सकते हैं फीमेल जर्म सेल। एक्चुअली जो ऊजेनेसिस हो रहा है यानी जो Ovary के अंदर एक का फॉर्मेशन हो रहा है वो एक्चुअली में कहाँ हो रहा है? इस जर्मिनल एपिथेलियम या इसी जर्म सेल के अंदर होता है, ठीक है। यानी यहीं पे एक्चुअली में क्या होता है? ऊजेनेसिस होता है। हम लोग डिटेल में इस चीज को स्टडी करेंगे, ठीक। उसके बाद में बच्चा इस Ovary को प्रोटेक्ट करने के लिए व्हाइट फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू का लेयर होता है जिसे हम ट्यूनिका एल्बुजिनिया कहते हैं, ठीक है। तो होता क्या है, इस Ovary को प्रोटेक्ट करने के लिए इधर ठीक है। इस Ovary को प्रोटेक्ट करने के लिए व्हाइट फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू होता है जिसे हम बोलते हैं ट्यूनिका एल्बुजीनिया। जब हम लोग टेस्टिस पढ़े थे तो वहां पर भी हमने देखा था कि टेस्टिस को प्रोटेक्ट करने के लिए जो सेकंड लेयर होता है वो ट्यूनिका एल्बुजीनिया होता है। तो ट्यूनिका एल्बुजीनिया एक तो टेस्टिस के अंदर भी मिल रहा है, दूसरा Ovary के अंदर भी मिल रहा है। तो इसका जो मेन काम होता है क्या होता है, ये एक तो व्हाइट फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू होता है, ठीक है। दूसरा इसका काम क्या होता है, ये प्रोटेक्टिव इन नेचर होता है। अब इसके बाद बच्चा होता क्या है कि ये जो Ovary का इंटरनल स्ट्रक्चर होता है, इस स्ट्रक्चर को बोला जाता है स्ट्रोमा, यानी इस पूरे स्ट्रक्चर को क्या बोला जाता है, स्ट्रोमा। और ये सॉलिड होता है, पूरा कनेक्टिव टिश्यू फील्ड होता है पूरे Ovary में, यानी जो इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ Ovary होता है उसे स्ट्रोमा बोलते हैं। ये जो स्ट्रोमा होता है इसमें पूरा पूरा कनेक्टिव टिश्यू फील्ड होता है, यानी इंटरनल स्ट्रक्चर हमें कैसा दिखने को मिलेगा, सॉलिड दिखने को मिलेगा, ठीक है। इसे रब करते हैं। अब बच्चा हमारा अगला पॉइंट है, क्या पॉइंट है, Internal structure of ovary is solid. Ovary का जो इंटरनल स्ट्रक्चर होता है वो सॉलिड होता है, और इस इंटरनल स्ट्रक्चर जो सॉलिड होता है इसे कहा जाता है स्ट्रोमा। अब बच्चा इस स्ट्रोमा के दो पार्ट होते हैं, ठीक है, वही कनेक्टिव टिश्यू पूरा फील्ड होता है। जो साइड साइड वाले पार्ट होते हैं उसे पेरिफेरल स्ट्रोमा बोल सकते हैं या पेरिफेरल पार्ट बोल सकते हैं, और सेंट्रल वाले को सेंट्रल स्ट्रोमा या सेंट्रल पार्ट बोल सकते हैं। तो इस स्ट्रोमा के एक्चुअली दो पार्ट होते हैं, ठीक है, इस स्ट्रोमा के दो पार्ट होते हैं, एक पेरिफेरल पार्ट होता है और दूसरा बच्चा सेंट्रल पार्ट होता है, ठीक है। अब इधर देखिए, जो किनारे किनारे के पार्ट थे या साइड वाले पार्ट थे उन्हें हमने पेरिफेरल पार्ट बोला, ठीक है, और जो बीच वाले पार्ट थे उन्हें हमने सेंट्रल पार्ट बोला, ठीक है। अब जो पेरिफेरल वाला पार्ट होता है इसे बोलते हैं, पेरिफेरल के लिए आपको पता है कि कॉर्टेक्स वर्ड यूज करते हैं, और जो बीच वाला पार्ट होता है इसे बच्चा बोलते हैं सेंट्रल पार्ट, ठीक है। अब इस कॉर्टेक्स पार्ट में क्या होता होगा और सेंट्रल पार्ट में क्या होता होगा, तो जो बच्चा कॉर्टेक्स पार्ट होता है इसी कॉर्टेक्स पार्ट में ओवेरियन फॉलिकल्स का डेवलपमेंट होता है। ओवेरियन फॉलिकल्स का डेवलपमेंट से आप अभी बस इतना समझ लो कि पहले प्राइमरी फॉलिकल्स बनते हैं, फिर सेकेंडरी, फिर टर्सरी, फिर ग्राफियन फॉलिकल बनते हैं, फिर वही ग्राफियन फॉलिकल रप्चर होते हैं, तब इस Ovary से एक निकल के फैलोपियन ट्यूब के अंदर जाता है, ठीक है। तो जो कॉर्टेक्स वाला पार्ट होता है यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे होता है डेवलपमेंट ऑफ ओवेरियन फॉलिकल्स।
कुछ नहीं समझ में आया तो इतना समझ लीजिए कि एक का फॉर्मेशन इस पूरे Ovary में इस कॉर्टेक्स वाले पार्ट में होता है, ठीक है। दूसरा बच्चा जो सेंट्रल पार्ट होता है, यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे सप्लाई होता है, supply of blood vessel, nerve हो गया, इनकी सप्लाई होती है, ठीक है। यानी अब हम इस स्ट्रक्चर में बता सकते हैं, क्या बता सकते हैं, हम बता सकते हैं कि ये जो सेंट्रल पार्ट होता है, ठीक है, इस सेंट्रल वाले पार्ट को हम बोलेंगे मेड्यूला, और ये जो Ovary का पेरिफेरल वाला पार्ट है इसे बोलेंगे कॉर्टेक्स, ठीक है। कॉर्टेक्स वाले पार्ट में ओवेरियन फॉलिकल्स का डेवलपमेंट होता है, यानी इस केस में इधर क्या होता होगा, ओवेरियन फॉलिकल्स का डेवलपमेंट होता है, ठीक है। कैसे होता है वो हम देखेंगे, एक इधर भी बना के दिखा देते हैं, ठीक। और इधर क्या होता है, जो बीच वाला पार्ट होता है मेड्यूला, इधर ब्लड वेसल्स, लिम्फ वगैरह का सप्लाई पाया जाता है, ठीक है। तो हमें याद रखना है कि Ovary का जो इंटरनल स्ट्रक्चर होता है वो सॉलिड होता है, वो कनेक्टिव टिश्यू से फिल्ड होता है। Ovary का जो इंटरनल स्ट्रक्चर होता है उसे हम सॉलिड स्ट्रोमा नाम देंगे, ठीक है। इस स्ट्रोमा के दो पार्ट होते हैं, एक पेरिफेरल पार्ट होते हैं, एक सेंट्रल पार्ट होते हैं। जो पेरिफेरल वाला पार्ट होता है उसे कॉर्टेक्स बोलते हैं। इस कॉर्टेक्स वाले पार्ट में ओवेरियन फॉलिकल्स का डेवलपमेंट होता है, जबकि जो Ovary का सेंट्रल वाला पार्ट होता है उसे मेड्यूला बोलते हैं, और इस मेड्यूला वाले पार्ट में सप्लाई ऑफ ब्लड वेसल्स होता है या नर्व्स का सप्लाई होता है, ठीक है। तो ये जो सेंट्रल पार्ट होता है, इस सेंट्रल पार्ट को ही बोलते हैं मेड्यूला। तो एक कॉर्टेक्स हो गया और एक मेड्यूला हो गया, ठीक है। उसके बाद में बच्चा हम देखेंगे थोड़ा सा कि इस जर्मिनल एपिथेलियम के अंदर क्या होता है, ठीक है। तो अगला हमारा हेडिंग है germinal epithelium. Germinal epithelium actually जो एक सेल का फॉर्मेशन होता है या फीमेल गैमेट का फॉर्मेशन होता है Ovary के अंदर, वो यही जर्मिनल एपिथेलियम ही फॉर्म करेगी। अच्छा, ये जर्मिनल एपिथेलियम क्या है, इस Ovary के आउटर सरफेस पे है। तो पहला पॉइंट हम लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, present outside the surface of ovary. देखिए, देख के दिखने को मिला है कि ये जो जर्मिनल एपिथेलियम है ये इस Ovary के आउटर सरफेस पे, ठीक है। अच्छा, दूसरा बात बच्चा, ये जो जर्मिनल एपिथेलियम्स होते हैं ये क्यूबॉइडल होते हैं, तो they are cuboidal. ये डिप्लॉयड होते हैं, डिप्लॉयड यानी 2n = 2, हर एक सेल के अंदर 46 क्रोमोसोम मिलते होंगे। अच्छा, जर्मिनल एपिथेलियम के हर एक सेल को हम क्या बोलेंगे, हर एक सेल को बच्चा हम ऊगोनिया बोलेंगे, क्योंकि इसी के अंदर फीमेल एक सेल का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। तो हम लिख सकते हैं ईच